मनुष्य परिस्थिती की नहीं, परिस्थिती मनुष्य की रचना है. दिन प्रति दिन आप जो चुनते हैं, जो सोचते हैं और जैसा करते हैं, वही आप बनते हैं. निश्चित धे है और उस तक पहुँचने का द्रिढ निश्चे रखने वाले मनुष्य से मिलने पर विरोध और रुकाव्टे गायब हो जाती है आप जैसे ही आपाखोते हैं वैसे ही आपकी शक्ती खोने की शुरुवात हो जाती है सफलता सहयोग नहीं है निश्चित धे सामने रखकर उस धे प्राप्थ होने तक लगन से की जाने वाली मेहनत का वह नतीजा है सच्चाई मानना ही होगी कि हर दिन सुनहरे नहीं हो सकते गलतियां होगी लेकिन जिन्दगी रुकेगी नहीं वो चलती रहेगी जब प्रेशर की आदत हो जाती है तो आप इसका मजा लेने लगते हैं हजारों मील की यात्रा एक कदम से शुरू होती है सबसे महत्वपूर्ण पहला कदम बढ़ाना है नए निर्मान के लिए पुरानी अंचाही चीजें धहानी पड़ती है आलसी कलाकार कभी भी महान कलाकृतियां नहीं बना सकते मनुष्य की क्षमता, मनुष्य की कलपना शक्ति असीन है जो आप नहीं चाहते हैं, उस बारे में सूचना छोड़ दें और आगे बढ़ जाएं प्रेन का वर्णन नहीं किया जा सकता, फिर भी यह सब कुछ बता देता है जीवन में प्रेन की उपस्थिती हो, तो घटनाओं की व्याख्या बदल जाती है बिना निराश हुए हार को सह लेना, साहस की सबसे बड़ी परीक्षा है दुनिया उदाहरन से बदलेगी आपकी राय से नहीं मनुष्य के लिए कठिनाई जरूरी है, उसके बिना सफलता का आनंद नहीं है धन की आपको रक्षा करनी होती है, जबकी ज्यान आपकी रक्षा करता है जीवन की यात्रा सपने देखने से शुरू होती है, सपने शक्तिशाली होते है सफलता और कुछ नहीं, बस आपके परिश्रम का मीठा फल है आप खुद के बारे में क्या सोचते हैं, इसी से जीवन तय होता है आप खुद को जीती है, दुनिया अपने आप जीत लेंगे तर्क संदत व्यक्ति अपनी सोच और समझ से आगे बढ़ता है, न की भावनाओं और अर्मानों की वजह से ऐसे ही प्रेनादायक विचारों के लिए आपकी अपनी उत्तम विचार चैनल को लाइक, शेयर वस सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, धन्यवाद